Hello friends, welcome back to online class standard first subject maths. Maths में आपको रो में फ्रूट्स दिखाई देते बेटा? हाँ, तो कौन से कौन से फ्रूट्स है? पोमेग्रेनेट मतलब दाड़म, अनार, pineapple, grapes, watermelon, apple, banana. ये लाइन में से इसमें नए फ्रूट्स है देखो, एप्पल तो यहाँ भी है, ये नया आया ऑरेंज, बनाना भी है, पोमेग्रेनेट भी है, मैंगो। तो ये लाइन में से ये लाइन में दो फ्रूट्स नए हैं, ऑरेंज और मैंगो। अभी ये लाइन में फर्स्ट लाइन में सब फ्रूट्स आ गए, वही है, है ना। तो इसमें सबसे देखो, इसमें भी कुछ नया नहीं है, है इसमें भी कोई नया ऐड किया है? नहीं किया है। इसमें भी नहीं किया। मतलब ये पेज में जो फ्रूट्स दिखाई दिए हैं वो कितने कितने फ्रूट्स है? Pomegranate, pineapple, grapes, watermelon, apple, banana, orange और मैंगो। एट तरह के अलग अलग फ्रूट्स है। देखो, pomegranate one, pineapple two, grapes three, watermelon four, apple five, banana six, orange seven और मैंगो एट। एट फ्रूट्स अलग अलग के आपको अलग अलग रो में दिखाई देते हैं, है ना बेटा। तो यहाँ देखो, pomegranate, pineapple, grapes, watermelon, apple और बनाना फर्स्ट रो में ये है, है ना। सेकंड रो में है apple, orange, banana, pomegranate, mango, watermelon. Third row में है grapes, pineapple, pomegranate, apple, pineapple, banana. Fourth row में है watermelon, banana, mango, orange, pineapple, mango. Fifth row में है pineapple, watermelon, banana, apple, grapes. और सिक्स रो में है pomegranate, pineapple, grapes, watermelon, banana. तो यहाँ जो फ्रूट्स के रोल है, रो है, इसमें से आपको यहाँ क्वेश्चन आंसर भी है। देखो, which fruit appears in all the rows. हर एक रो में कौन, देखो कौन सा फ्रूट्स है सब लाइन में दिखाई देता है, है ना। यहाँ देखो, फर्स्ट में पोमेग्रेनेट, सेकंड में है, थर्ड में है, फोर्थ में पोमेग्रेनेट नहीं है, फोर्थ में नहीं है और फिफ्थ में नहीं है। तो ये पोमेग्रेनेट नहीं आती है आंसर में। पाइनएप्पल वन में है, टू में नहीं है, थ्री में टू टाइम्स दिया है, फोर में है, फाइव में, सिक्स में है। तो ऐसे देखो, ग्रेप्स भी एक में है, दूसरे में नहीं है, फोर्थ में नहीं है, फिफ्थ और सिक्स में है। वाटरमेलन फ़र्स्ट, सेकंड, थर्ड में नहीं है, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स में है। एप्पल फ़र्स्ट में है, सेकंड में है, थर्ड रो में है, फोर्थ में नहीं है, फिफ्थ में है और सिक्स में नहीं है। और बनाना देखो सब में है, one, two, three, four, five और सिक्स। तो which fruits appears in all rows, तो banana. Which fruits appears in five rows, अब फाइव रो में कि कौन से कौन से फ्रूट्स है वो आपको यहाँ लिखने हैं। फाइव रो में देखो, सबसे पहले पाइनएप्पल कितने रो में है, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव रो में है ना, तो पाइनएप्पल आएगा आंसर। और वाटरमेलन भी फाइव में है, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव है ना, तो ये रहा पाइनएप्पल और watermelon. Which fruits appear in the four rows, अब फोर रोज में चार लाइन में कौन से कौन से फ्रूट्स है वो आपको यहाँ लिखने हैं। देखो यहाँ देखो, apple first row, second row, third row और फोर्थ रो है ना। फिर पोमेग्रेनेट देखो, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और कौन से है, देखो फर्स्ट लाइन में है, सेकंड लाइन में है, थर्ड लाइन में है, है ना, और कहीं पोमेग्रेनेट दिखाई देती नहीं है, तो पोमेग्रेनेट आंसर इसमें नहीं आता है। एप्पल आएगा और ग्रेप्स आएगा। ग्रेप्स फोर, फोर रो में है, वन, टू, थ्री और फोर। पोमेग्रेनेट भी आती है, फोर रो में है, देखो वन, टू, थ्री और फोर है ना बेटा। हाँ, तो यहाँ which fruits appear in four rows, तो फोर रोज में एप्पल आएगा, पोमेग्रेनेट आएगा और ग्रेप्स आएगा। तो यहाँ बनाना का स्पेलिंग है B A N A N A banana. Pineapple का स्पेलिंग है P I N E A double P L E pineapple. फिर वाटरमेलन का आंसर है W A T E R M E L O N watermelon है ना। फिर एप्पल का तो आपको आता है, फिर भी मैं बोल रही हूँ A double P L E apple. Pomegranate है P O M E G R A N A T E pomegranate. फिर grapes G R A P E S grapes. Mango का स्पेलिंग है M A N G O mango है ना बेटा। हाँ, तो यहाँ फ्रूट्स का नाम का स्पेलिंग भी आपको तैयार करना है, क्यों आंसर में उसका स्पेलिंग लिखना है। तो फर्स्ट आंसर में बनाना आता है B A N A N A, second answer में पाइनएप्पल और watermelon P I N E A double P L E pineapple और W A T E R M E L O N watermelon. फिर थर्ड में है A double P L E apple, P O M E G R A N A T E pomegranate और G R A P E S grapes. अभी यहाँ देखो which fruits, fourth question, which fruits appear more than once in the same row, है ना, एक ही बार, एक करता વધારે बार, तो यहाँ पाइनएप्पल और मैंगो, पाइनएप्पल और मैंगो, है ना। तो मैंगो कितनी बार आती है? मोर देन वन, ओके। एक कर, देखो एक करता વધારે कितनी बार है, यहाँ रहा पाइनएप्पल और मैंगो, एक बार नहीं, दो लाइन में दो दो टाइम्स आते है, तो यहाँ पाइनएप्पल और मैंगो का आंसर आता है। Which fruits appear in the last three rows, last three rows में कौन से फ्रूट्स है वो आपको यहाँ लिखने हैं। Which fruits appear in the last three rows, three rows में देखो पोमेग्रेनेट है, बनाना है, तीनों में जो है वो ही लिखना है आपको। देखो पोमेग्रेनेट यहाँ है तो इसमें नहीं है, है ना, और इसमें भी नहीं है, तो वो आपको लिखना नहीं है। वाटरमेलन तीनों में है, बनाना भी तीन में है, फिर पाइनएप्पल भी तीन में है, ग्रेप्स दोनों में है, इसमें नहीं है, मैंगो ये दोनों में है, यहाँ है तो ये दोनों में नहीं है। तो which fruits appear in the last three rows में वाटरमेलन, बनाना और पाइनएप्पल। तो ये आपका पिक्चर वाला जो क्वेश्चन है आपको पेज नंबर 168 में, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ऐसे पिक्चर ड्रॉ करने पड़ेंगे। यहाँ जो पेज में पिक्चर्स है वो पिक्चर आपको क्या करना पड़ेगा, बुक्स में ड्रॉ करना पड़ेगा, है ना। करोगे ना, फ्रूट्स के नेम साथ में लिखना है ना, या पिक्चर पेस्ट कर दो और उसका स्पेलिंग लिखो साथ में, ओके। तो ये आज आपको होमवर्क में ये पिक्चर की रो देखना है और उसके क्वेश्चन आंसर जो मैंने समझा है वन से फाइव तक का ये, तो ये page number one six nine आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है, वन सिक्स नाइन। ओके बेटा, करोगे ना होमवर्क? बाय।